Hello everyone and welcome to Education Achievers. I hope you all are doing well. जैसा कि हम सभी जानते हैं कि दिसंबर 2023 एग्ज़ाम्स कंप्लीट हो चुके हैं एंड दिसंबर एग्ज़ाम के एनालिसिस से जो बात सामने आई है वो ये कि आपका एग्ज़ाम अब ईजी ना होकर बल्कि डिफ़िकल्ट की तरफ बढ़ रहा है। जितने भी क्वेश्चंस आपके एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं वो आपकी मेमोरी बेस्ड ना होकर एनालिटिकल थिंकिंग बेस्ड पूछे जा रहे हैं, यानी एग्ज़ाम का डिफ़िकल्टी लेवल चेंज हो रहा है। तो इस सिचुएशन में आपको ज़रूरत है ये पहचानने की कौन-कौन सी स्कोरिंग टॉपिक्स हैं, कौन-कौन सी स्कोरिंग यूनिट्स हैं जिन पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा ताकि आप फर्स्ट अटैम्प्ट में अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई कर पाओ। किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए दो चीज़ों का मेन रोल होता है। सबसे पहली चीज़ तो ये कि आपने क्या स्ट्रैटेजी फॉलो की, कैसे प्लानिंग की, कैसे टाइम मैनेजमेंट किया। इसके ऊपर मैं एक वीडियो ले चुकी हूँ, इससे पहले वाली वीडियो इसी टॉपिक पर थी कि किस तरीके से आपको अपनी तैयारी स्टार्ट करनी है, क्या स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है। जिनका एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं हो पा रहा है उनको क्या करना है एंड जो अभी तैयारी स्टार्ट कर रहे हैं उनको क्या करना है। इससे लास्ट वीडियो में हमने इस टॉपिक पर बात की थी। दूसरी जो मेन चीज़ होती है किसी भी एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने की वो ये होती है कि आपको ये पहचानना पड़ेगा कि कौन-कौन सी यूनिट्स हैं या कौन-कौन से टॉपिक्स हैं आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, आपके सिलेबस से रिलेटेड, जो जिन पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। क्योंकि हमारा सबका जो पर्पस होता है वो ये होता है कि हम भी फर्स्ट अटैम्प्ट में अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई करें। तो सबसे पहली चीज़ तो माइंड में ये रखना कि कभी भी आप 100% तो नहीं कर सकते, स्पेशली जो पेपर वन होता है वो बहुत ज़्यादा लेंदी होता है, उसमें कुछ यूनिट्स बहुत लेंदी होती हैं। तो आपका जो टारगेट होना चाहिए वो ये होना चाहिए कि 50 क्वेश्चंस में से आपके 35 टू 40% जो 40 क्वेश्चंस जो हैं वो करेक्ट हो जाएं। अगर आपके 35 टू 40 क्वेश्चंस करेक्ट हो जाते हैं आउट ऑफ 50 तो आपके पूरे पूरे चांसेस हैं कि आपका जेआरएफ हो जाए। अब 35 टू 40 क्वेश्चंस को करेक्ट करने के लिए आपको सही स्ट्रैटेजी को फॉलो करना होगा, because जो पेपर वन की कुछ यूनिट्स हैं वो ऐसी यूनिट्स हैं जिसमें आपका हर बार कुछ ना कुछ नया ऐड होता रहता है, लाइक करंट अफेयर्स, जैसे higher education, people development and environment. तो आज की इस वीडियो में हम वही बात करने वाले हैं कि आपकी जितनी भी यूनिट्स हैं पेपर वन की, उसमें मोस्ट स्कोरिंग टॉपिक्स कौन-कौन से हैं जिन पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करना है, जिनको आप किसी भी कीमत पर छोड़ नहीं सकते, जिसके बगैर आपका जेआरएफ हो ही नहीं सकता। उन सारे टॉपिक्स के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। आप लोग Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हो, मैं वहाँ पर आपको जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स होती हैं पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड या फिर UGC NET exam से रिलेटेड या फिर अदर एग्जाम से रिलेटेड, वो मैं आप लोगों को वहाँ पर शेयर करती रहती हूँ। इसके साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले एंड आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल सके, because आगे हम बहुत कुछ करने वाले हैं। इस चैनल पर हम UGC NET paper 1 की जितने भी टॉपिक्स जो भी करते हैं वो ईजी से ईजी लैंग्वेज में करते हैं, विद एग्जाम्पल्स करते हैं। तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकॉन भी प्रेस कर देना। तो स्टार्ट करते हैं अपने UGC NET paper 1 की फर्स्ट यूनिट से, which is teaching aptitude. Teaching aptitude जो कि आपको, आप में से बहुत से लोगों को ईजी भी लगता होगा एंड ईजी होता भी है। अगर आप लोग एजुकेशन से जुड़े हुए हो, आपका सब्जेक्ट एजुकेशन है, तब तो टीचिंग एप्टीट्यूड आपको बिल्कुल भी टफ नहीं लगेगा।
बट टीचिंग एप्टीट्यूड में भी बहुत से टॉपिक्स ऐसे हैं जिनसे अलग-अलग तरीके से क्वेश्चंस बनते हैं। ये लगता तो ईजी है, लेकिन कई बार इतने सब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि आप कंफ्यूज हो जाते हो। तो इसमें जो टॉपिक्स हैं जो आपको कवर करने ही हैं वो हैं टीचर की कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि एक अच्छे टीचर की क्या क्वालिटीज़ होती हैं, क्या टीचिंग की कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए, ठीक है, क्या सही मेथड होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। लर्नर्स की कैरेक्टरिस्टिक्स आपको पता होनी चाहिए कि कितने टाइप के लर्नर्स होते हैं। फैक्टर्स अफेक्टिंग टीचिंग, हमारे टीचिंग प्रोसेस को कौन-कौन सी चीज़ें अफेक्ट करती हैं। इसके अलावा जो ब्लूम टैक्सोनॉमी है, ब्लूम टैक्सोनॉमी के तीनों डोमेन, तीन डोमेन होते हैं, कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड साइकोमोटर। इन सारी चीज़ों की मैं क्लास ले चुकी हूँ ऑलरेडी, लेकिन फिर से हम लोग अपनी तैयारी दोबारा से स्टार्ट करेंगे। तो मैं आप लोगों को दोबारा से बताऊंगी कि ब्लूम टैक्सोनॉमी को हम किस तरीके से ईजीली याद रख सकते हैं। तीनों को, तीनों domain cognitive, affective and psychomotor, तीनों डोमेन की आपको अच्छे से समझ होनी चाहिए। इसके जो स्टेप्स होते हैं वो आपको सीक्वेंस से याद होने चाहिए तीनों ही डोमेन के। एंड आपको ये भी पता होना चाहिए कि कॉग्निटिव डोमेन की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, अफेक्टिव की क्या होती हैं एंड साइकोमोटर की क्या होती है। यानी ब्लूम टैक्सोनॉमी की पूरी अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए। इसके अलावा जो इवैल्यूएशन सिस्टम होता है उसमें आपको पता होना चाहिए कि फॉर्मेटिव क्या होता है, समेटिव क्या होता है, डायग्नोस्टिक क्या होता है एंड प्लेस, प्लेसमेंट इवैल्यूएशन क्या होता है। इन चारों के बीच डिफरेंस पता होना चाहिए। और norm reference test, criterion reference test and choice based credit system, इतना आपको पढ़ना है इवैल्यूएशन सिस्टम में। ये जो मैं वीडियो आज बना रही हूँ सारे टॉपिक से रिलेटेड, ये आपको, आपके पास अभी बहुत टाइम है, आपके पास कम से कम सिक्स मंथ्स का टाइम है पूरे। तो आपको ये जितने भी हैं आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, वरना मैं टेलीग्राम पर भी इसकी पीडीएफ आप लोगों को शेयर कर दूंगी। आपको टारगेट बनाना है कि आज जितने भी टॉपिक्स मैं आपको इस क्लास में बताने वाली हूँ, आपको अपने एग्जाम से पहले इन सारे टॉपिक्स को तो हंड्रेड परसेंट कवर करना ही है। बाकी चीज़ें हम बीच-बीच में मैं आपको बताती रहूँगी कि आपको और क्या ऐड ऑन करना है, लेकिन ये जो टॉपिक्स हैं ये बेस हैं UGC NET exam का, तो ये तो आपको छोड़ने ही नहीं है जितने भी मैं आपको आज बता रही हूँ। टीचिंग मेथड्स, जितने भी टीचिंग मेथड्स हैं वो आपको पता होना चाहिए। टीचिंग मेथड्स में भी आपको ये पता होना चाहिए कि लर्नर सेंटर्ड कौन-कौन से होते हैं एंड टीचर सेंटर्ड मेथड्स कौन-कौन से होते हैं। इसके अलावा हमारा स्टार टॉपिक इस स्वयं, स्वयं प्रभा एंड मूक, इन तीनों का क्या मतलब होता है, स्वयं प्रभा स्वयं से कैसे अलग है, स्वयं का जो वेब पोर्टल है वो मेंटेन कौन करता है, इसके नाइन कोऑर्डिनेटर्स कौन-कौन से हैं, यानी कि और स्वयं के फुल फॉर्म क्या है, इसको कब लॉन्च किया गया, इन तीनों के बारे में जो पूरी पूरी बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा जो डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म्स हैं उनको आपको पढ़ना है। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके पेपर वन में पूछा जाता है लर्निंग थ्योरीज।
लर्निंग थ्योरीज में जैसा आपका आता है पियाजे से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसके अलावा वाइगोत्स्की से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, दिसंबर में भी पूछे गए, मार्च में जो आपका एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी पूछे गए थे एंड जो जून में एग्ज़ाम हुआ था उसमें भी क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो PAPER-1 में लर्निंग थ्योरीज आपके सिलेबस में डायरेक्टली मेंशन नहीं है, लेकिन लर्निंग थ्योरीज से हर बार एक से दो क्वेश्चंस देखे गए हैं, स्पेशली पियाजे एंड वाइगोत्स्की। तो लर्निंग थ्योरीज भी आपको देखनी है, ये सारी चीज़ें आपको करनी है अपने एग्जाम से पहले, 100% कवर करना ही है इन सबको। अपने पास चाहे आप नोट कर लीजिए या कैसे भी, इनको आपको छोड़ना ही नहीं है। ओके, आगे देखते हैं second research aptitude. Research aptitude एक ऐसी यूनिट है कि अगर आपका एजुकेशन सब्जेक्ट है उसमें भी आपका रिसर्च आता है, उसमें भी प्रॉपर एक यूनिट है रिसर्च की, एंड PAPER-1 में भी। तो जिनका सब्जेक्ट एजुकेशन है उनके लिए फ़ायदा है कि वो क्या कर सकते हैं, वो आराम से अपना टाइम टेबल मैनेज कर सकते हैं कि जो एक यूनिट है वो PAPER-1 में भी है, PAPER-2 में भी है, तो उसमें उनको थोड़ा फ़ायदा हो जाता है। इसमें आपको जो पढ़ना है वो क्या पढ़ना है, सबसे पहली चीज़ रिसर्च का मीनिंग, रिसर्च की कैरेक्टरिस्टिक्स, ये तो आपको पता होनी ही चाहिए, बिकॉज कई बार क्या होता है कि रिसर्च के मीनिंग या फिर कैरेक्टरिस्टिक्स से सब्जेक्टिव क्वेश्चंस या स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस दे दिए जाते हैं। इसके अलावा प्लेजरिज्म का मतलब क्या है, प्लेजरिज्म कितने टाइप का होता है, उसमें हमने पढ़ा था फॉल्सिफिकेशन, फैब्रिकेशन, ये जितने भी होते हैं प्लेजरिज्म के टाइप्स आपको पता होने चाहिए, जो कि हम पढ़ चुके हैं इस चैनल पर बहुत अच्छे से। रिसर्च मेथडोलॉजी में आपको पता होना चाहिए कि हाइपोथेसिस का मतलब क्या होता है, हाइपोथेसिस के टाइप्स कितने होते हैं, कौन-कौन से टाइप्स होते हैं, हाइपोथेसिस टेस्टिंग क्या होती है, ये चीज़ें हाइपोथेसिस के बारे में आपको पता होनी चाहिए। इसके अलावा जो रिसर्च का एक मेन कॉन्सेप्ट है रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी, इन दोनों के बीच डिफरेंस क्या होता है एंड रिलायबिलिटी के कौन-कौन से टाइप्स हैं, वैलिडिटी के कौन-कौन से टाइप्स हैं, टाइप 1 टाइप 2 एरर क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से पता होनी चाहिए। अगली जो चीज़ है types of sampling, probability sampling में कौन-कौन से टाइप्स आते हैं, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग में कौन-कौन से टाइप्स आते हैं, डिफरेंस क्या होता है, क्लस्टर सैम्पलिंग क्या होती है, स्नोबॉल सैम्पलिंग क्या होती है, जितने भी टाइप्स हैं वो आपको अच्छे से पता होने चाहिए। इसके अलावा टाइप्स ऑफ रिसर्च में आपको ये पता होना चाहिए कि जितने भी टाइप्स की रिसर्च है उसमें कौन-कौन से टाइप की रिसर्च है जिसको हम क्वालिटेटिव कहते हैं एंड कौन सी रिसर्च को हम क्वांटिटेटिव के अंदर रखते हैं। Descriptive research, experimental research, case study, survey, सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है, यानी टाइप्स ऑफ रिसर्च ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। यहाँ पर जितने भी टॉपिक्स मैंने लिखे हैं सारे ही इंपॉर्टेंट हैं, इनमें से एक भी टॉपिक आप छोड़ के नहीं जा सकते। मेजरमेंट स्केल्स, ये तो हमने बहुत ही ईजी लैंग्वेज में बहुत ही अच्छे से अंडरस्टैंड किया था, विद एग्जाम्पल्स अंडरस्टैंड किया था। तो मेजरमेंट स्केल्स जो कौन-कौन से होते हैं, नॉमिनल, ऑर्डिनल इंटरवल एंड रेशो, जिसको हमने नो I R से याद किया था, इनकी सबकी कैरेक्टरिस्टिक्स आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कई बार आपके एग्जाम में कोई जो है उदाहरण दे दिया जाता है, एग्जाम्पल दे दिया जाता है एंड then आपसे पूछा जाता है कि इनमें से कौन सा स्केल इसके लिए अप्लाई होगा। तो मेजरमेंट स्केल से हर बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। मैंने इस लिस्ट में वो जो टॉपिक्स हैं वो भी ऐड किए हैं जिनसे आपके हाल ही में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, जून वाले एग्जाम में भी एंड जो अभी एग्जाम हुआ है हाल ही में उसमें भी। जैसे कि रेफरेंस स्टाइल से क्वेश्चंस पूछे गए थे, A P A, M L A, Chicago. इसके अलावा जो रेफरेंस की एब्रीविएशन होती हैं ऑपसिट, आईसिट, ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ, उससे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वो भी आपको पता होना चाहिए। एंड ये जो टॉपिक है application of ICT in research, इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं स्टेटमेंट बेस्ड कि कौन से रिसर्च के स्टेप्स पर आईसीटी का आप ज़्यादा यूज़ करते हो या आईसीटी का यूज़ कहाँ पर ज़्यादा इफेक्टिव रहता है रिसर्च प्रोसेस में। जैसे कि डेटा कलेक्शन में आप ज़्यादा यूज़ करोगे या डेटा एनालिसिस में। ऑब्वियसली डेटा एनालिसिस में आप ज़्यादा क्वेश्चन, ज़्यादा रिसर्च आईसीटी का यूज़ करोगे रिसर्च में। तो इस तरह की चीज़ें आपको इसका मतलब पता होना चाहिए। कौन-कौन से सॉफ्टवेयर हैं, ठीक है, रिसर्च के सॉफ्टवेयर जिससे हाल ही में क्वेश्चंस पूछे गए। सॉफ्टवेयर कौन-कौन से हैं, क्वालिटेटिव डेटा एनालिसिस के लिए कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं, क्वांटिटेटिव डेटा एनालिसिस के लिए कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ होते हैं। मैंने इसकी लिस्ट आपको एक शॉर्ट वीडियो में बताई थी, तो वो शॉर्ट वीडियो भी आप देख सकते हो। इस चैनल पर शॉर्ट्स भी आप लोग प्लीज़ देखा कीजिए, because मैं वहाँ पर एक मिनट के अंदर आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करती हूँ, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं आपको एक मिनट में समझाने की कोशिश करती हूँ, तो आप लोग शॉर्ट्स भी ज़रूर देखा कीजिए। तो आपको सॉफ्टवेयर के बारे में पता होना चाहिए कि रिसर्च में क्वालिटेटिव डेटा के एंड क्वांटिटेटिव डेटा के एनालिसिस के लिए हम किन किन सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं। ये करंट टॉपिक है एंड आगे भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो ये है main main topics research aptitude के, जो कि आपको किसी भी कीमत पर नहीं छोड़नी है। आगे देखते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होता है आपका। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन को अगर आप सही स्ट्रेटजी के साथ सही तरीके से अगर फॉलो कर सॉल्व करते हो तो आपके बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के, बिकॉज रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में आपके फाइव क्वेश्चंस तो पूछे ही जाते हैं हर बार। अब उसको अगर आप सही तरीके से हैंडल कर लेते हो तो आपके टेन मार्क्स हो जाते हैं कंफर्म सिर्फ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन से। एंड रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन बहुत ज़्यादा टफ नहीं आता है, तो अभी आपके एग्जाम में बहुत टाइम है। आपको क्या करना है, आपको अपनी जो रीडिंग हैबिट है वो बनानी होगी, आपको जो आपकी स्पीड है वो तेज़ करनी होगी। उसके लिए आप डेली इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो, जर्नल्स पढ़ सकते हो, ऑनलाइन आर्टिकल्स पढ़ सकते हो। बस आपकी हैबिट होनी चाहिए कि आप जल्द से जल्द इंग्लिश को रीड कर पाओ और उसका जो जिस्ट है, जो उसका मीनिंग है वो समझ पाओ। तो अभी से अगर आप रोज़ाना अगर पाँच मिनट भी आपने दे दिए रीडिंग के लिए, चाहे आप कोई बुक पढ़ रहे हो या कुछ भी एक्स वाई जेड, तो उसको अच्छे से पढ़िए, अपनी रीडिंग की हैबिट बनाइए ताकि आपको रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व करने में टाइम ना लगे। बिकॉज ये ऐसी है, इसमें आपको कुछ अलग से याद करने की ज़रूरत नहीं है। आपके सामने पैराग्राफ होता है, आपके सामने क्वेश्चंस होते हैं, आंसर्स आपके सामने होते हैं, पहले से कुछ प्रिपेयर नहीं होना है आपको, वहीं पे आंसर्स होते हैं आपके सामने, आपको सिर्फ और सिर्फ ढूंढना होता है उन आंसर्स को। और वो कैसे हो पाएगा, जब आपकी रीडिंग की हैबिट होगी, आप जल्द से जल्द समझ पाओगे किसी भी पैराग्राफ को। तो इसके लिए आपको अभी से ही अपनी प्रैक्टिस स्टार्ट कर देनी है। इंग्लिश को अच्छे से, रीडिंग को अच्छी बनाइए अपनी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं कम्युनिकेशन की अगर बात करें तो कम्युनिकेशन में सबसे पहले आता है process of communication. Process of communication यानी सेंडर क्या होता है, रिसीवर क्या होता है, एनकोडिंग क्या होता है, डीकोडिंग क्या होता है, नॉइज़ का क्या कॉन्सेप्ट है, मीडियम क्या होता है, चैनल क्या होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। कम्युनिकेशन प्रोसेस के बारे में आपको डिटेल में पता होना चाहिए कि कैसे रन करता है हमारे कम्युनिकेशन का प्रोसेस। टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन में स्पेशली नॉन वर्बल कम्युनिकेशन पर आपको ज़्यादा फोकस करना है, बिकॉज नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में आपके काफ़ी सारे टाइप्स आते हैं, लाइक क्रोनिमिक्स, हैप्टिक्स, प्रॉक्सिमिक्स। तो इन सब के बीच आपको मतलब इनका मतलब पता होना चाहिए, उसके साथ ही जो डिफरेंस होता है वो पता होना चाहिए। उसके बाद most important topic barriers in communication. काफ़ी टाइप के बैरियर्स होते हैं कम्युनिकेशन प्रोसेस में, ये भी मैं आपको बहुत ही अच्छे से समझा चुकी हूँ। तो बैरियर्स आपको अच्छे से कवर कर लेना है, बिकॉज सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना कम्युनिकेशन में, वो अभी तक जो देखा गया है वो बैरियर्स इन कम्युनिकेशन से ही पूछे गए हैं। इसके अलावा hot media and cool media, इससे आपके जून में क्वेश्चंस पूछे गए, दिसंबर वाले एग्जाम में भी क्वेश्चंस पूछे गए एंड मार्च में जो आपका एग्जाम हुआ था उसमें भी इससे क्वेश्चंस पूछे गए थे। ये भी मैंने आपको अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि हॉट मीडिया का क्या मतलब होता है एंड कूल मीडिया का क्या मतलब होता है। इसके अलावा इफेक्टिव क्लासरूम कम्युनिकेशन की क्लासरूम के कम्युनिकेशन प्रोसेस को आप इफेक्टिव कैसे बना सकते हो, इससे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं या फिर असर्शन रीजन बेस्ड क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। ओके, इसके अलावा आता है models of communication. Models of communication में आपके दो टाइप के मॉडल होते हैं, एक होता है लीनियर मॉडल और एक होता है ट्रांजैक्शनल मॉडल और एक और होता है इंटरेक्टिव मॉडल। तो तीनों मॉडल आपको पता होना चाहिए। और लीनियर मॉडल किस किस के द्वारा दी गए, जैसे कि बर्लो के द्वारा दिया गया, एरिस्टोटल के द्वारा दिया गया। तो एरिस्टोटल का मॉडल, शैनन एंड वीवर का मॉडल एंड बर्लो का मॉडल, इन सारे मॉडल्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। लीनियर के अंदर कौन कौन से मॉडल आते हैं, इसके अलावा जो ट्रांजैक्शनल मॉडल है उसमें कौन सा मॉडल आता है। तो मॉडल्स ऑफ कम्युनिकेशन आपका हाईलाइटेड टॉपिक है। Barriers of communication and models of communication ये तो आप बिल्कुल छोड़ ही नहीं सकते। इसके अलावा नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, सारे ही टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पे जितने भी टॉपिक्स हैं इनको आप एक भी टॉपिक को मिस नहीं कर सकते। मास मीडिया से स्पेशली इस बार ज़्यादा क्वेश्चंस देखे गए, तो मास मीडिया एंड सोसाइटी जो आपका टॉपिक है इसके ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने होंगे, बिकॉज मास मीडिया टॉपिक तो ईजी है ठीक है। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि मास मीडिया में कितने टाइप की मीडिया आती है, वो सब आपको पता होना चाहिए। इसकी भी मैं आपकी क्लास लेने वाली हूँ, तो वो वहाँ से आपको अच्छे से अंडरस्टैंड हो जाएगा। जितने भी टॉपिक्स हैं इसमें से मैक्सिमम टॉपिक्स मैं आपको करा चुकी हूँ, बस एक मास मीडिया वाला जो है वो रह गया है और दोबारा से हम इन सारे टॉपिक्स को डिटेल में अंडरस्टैंड करेंगे। तो इन टॉपिक्स को आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। आगे देखते हैं मैथमेटिकल रीजनिंग। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अगर आपका मैथ्स वीक है, अगर आपका मैथ्स वीक है, आपने नाइन्थ या टेंथ में मैथ्स पढ़ के छोड़ दिया था, तो जाहिर सी बात है कि आपको डर लगेगा मैथमेटिक्स से, because DI भी आता है, इसके अलावा जो मैथमेटिकल रीजनिंग है उसमें भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, रिसर्च में भी आपके कई बार न्यूमेरिकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो मैथमेटिक्स अगर आपको अच्छी करनी है तो आपको अभी से अपनी तैयारी करनी पड़ेगी। आप एग्ज़ाम से वन मंथ पहले अगर आप ये सोचो कि वन मंथ पहले मैथमेटिक्स कर लेंगे तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपकी मैथमेटिक्स वीक है तो आपको आज से ही काम स्टार्ट करना होगा। UGC NET exam में स्पेशली कुछ ही टॉपिक्स हैं जिनको आपको स्ट्रॉन्ग करना होगा मैथमेटिकल रीजनिंग को अच्छा करने के लिए। सबसे पहला तो एवरेज, ठीक है, उसके बाद परसेंटेज आपको अच्छे से आना चाहिए, रेशो का कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, इसके अलावा जो प्रोपोर्शन है, रेशो एंड प्रोपोर्शन, वो आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ये जो टॉपिक्स हैं ये मेन मेन टॉपिक्स हैं, इनको इन डेप्थ आपको अगर पता है तो आपका जो डीआई है वो भी इजीली सॉल्व हो जाएगा। एंड मैथमेटिकल रीजनिंग से अगर कुछ क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत ईजी क्वेश्चंस बन जाते हैं जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ एक फार्मूला पुट करना होता है और आंसर आ जाता है। तो बेसिक बेसिक जो कॉन्सेप्ट है मैथ्स के वो आपको अभी से स्टार्ट करने होंगे। मैथ्स से अगर डर लगता है तो आज से ही क्लासेस लेना स्टार्ट कर दीजिए, चाहे आप यूट्यूब पे लीजिए या कहीं और, लेकिन मैथमैक्स मैथमेटिक्स आपको अच्छी करनी ही होगी, because इसमें आपको पहले से याद नहीं करना है, आपको सिर्फ अंडरस्टैंडिंग बनानी है कुछ टॉपिक्स की जो मैंने आपको अभी बताया। अगर उन टॉपिक्स की भी आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाती है तो आपके सामने क्वेश्चन होगा, आपको उस अंडरस्टैंडिंग को वहाँ पर अप्लाई करना है। पहले से कुछ याद नहीं करना है, पहले से कुछ समझना नहीं है, बस अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए आपको सारे जो मल्टीप्लिकेशन इन सब चीज़ों का जो कॉन्सेप्ट है, तो आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा। अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो इसमें फ्री के मार्क्स आपको मिल सकते हैं। अब इसमें जो टॉपिक्स हैं जो आपको करने ही हैं वो हैं coding, decoding, blood relation. Blood relation से एक क्वेश्चन तो हर शिफ्ट में पूछा ही जाता है, इजी भी आ जाता है, कई बार डिफिकल्ट भी आ जाता है। मेन चीज़ ये है कि ब्लड रिलेशन का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो आपको पता होना चाहिए। ब्लड रिलेशन मैंने आपको समझाया था, छोटी सी क्लासेस में मैंने आपको पूरे तरीके से समझाया था कि कैसे आपको सॉल्व करना है ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन, और आपका कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता अगर आप उस चीज़ को फॉलो करते हो तो। डिस्टेंस भी मैंने आपको कराया था कि डिस्टेंस वाला अगर या फिर डायरेक्शन वाला अगर क्वेश्चन आता है तो उसके लिए आपको क्या होना चाहिए। सबसे पहले तो आपको डायरेक्शन का पता होना चाहिए कि east, west, north and south. अब उसके बाद क्लॉकवाइज क्या होता है और एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है। अगर ये दो तीन चीज़ें आपको स्टार्टिंग में अच्छे से पता है तो डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस आप बहुत ही ईजीली सॉल्व कर लोगे। तो ये तो आते ही हैं हर बार, ठीक है। लेटर सीरीज से आपका बनता है कि ए, बी फोर, अब इसके बाद क्या आएगा, उस तरीके से जो लेटर सीरीज़ है वो भी आपको आनी चाहिए। मैथमेटिक्स में आपको average, percentage, ratio, proportion, simple and compound interest, internet नहीं है ये इंटरेस्ट है। इसके अलावा number series, time and distance से क्वेश्चन एंड ट्रेन स्पीड, इससे इस बार सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे गए ट्रेन की स्पीड से। टाइम एंड डिस्टेंस से हर बार क्वेश्चन पूछा गया है आपके जो पिछले एग्जाम्स हुए हैं उनमें भी। इसके अलावा जो सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट है वो भी इंपॉर्टेंट है। तो ये जो कुछ गिने चुने टॉपिक्स हैं, अगर आप इनको अच्छे से कवर कर लेते हो तो आपका जो मैथमेटिक्स वाला जो पोर्शन है वो आपको फुल मार्क्स दिला सकता है। बहुत बार ऐसा होता है कि कैलकुलेशन थोड़ी बड़ी आ जाती है, तो उस सिचुएशन में आपको क्या करना है कि उस क्वेश्चन पर स्टक नहीं करना है कि आप आगे बढ़ ही नहीं पा रहे हो कि मैं इसको सॉल्व कर लूँगा। अपने ईगो पे उस क्वेश्चन को नहीं लेना है। जहाँ आपको ये लग रहा है ना कि कैलकुलेशन ज़्यादा बड़ी हो रही है या मुझसे नहीं हो पा रही है या मैं नहीं कर पाऊँगा, बिल्कुल स्किप कर दो उस क्वेश्चन को और आगे बढ़ जाओ, क्योंकि बहुत सारे आगे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपका इंतज़ार कर रहे होंगे, जो ईजी होंगे, जिनको आप देखते ही बना लोगे। तो टफ क्वेश्चन के चक्कर में जो इतने ढेर सारे ईजी क्वेश्चंस हैं उनको आपको मिस नहीं करना है। और कभी भी मैथ्स के किसी भी क्वेश्चन को अपनी ईगो पे मत लेना कि मैं इसको करके ही रहूँगा। एग्जाम में ये गलती मत करना, वरना बाद में बहुत पछतावा होता है। आगे देखते हैं Logical Reasoning, जो कि मैं कह सकती हूँ कि मेरा फेवरेट रहा है। Logical Reasoning में आपको क्या-क्या करना है, इंडियन लॉजिक, इंडियन लॉजिक से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इंडियन लॉजिक आपको अच्छे से करना है। इंडियन लॉजिक की मैं क्लासेस लूँगी इस बार ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि इस बार जो है ज़्यादातर क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं फॉर्मल इनफॉर्मल फैलेसीज से, हेत्वाभासा, deductive and inductive reasoning and conversion, obversion and contraposition. ये कुछ ऐसे टॉपिक्स थे जो दिसंबर में हाईलाइटेड रहे। फॉर्मल एंड इनफॉर्मल फैलेसीज से भर भर के क्वेश्चंस पूछे गए। इसके अलावा जो एक टॉपिक मैंने आपको बार बार कहा था कि इससे क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ये जो है इससे क्वेश्चंस काफ़ी सारे आए, जिसको हम क्या कहते हैं इमीडिएट इन्फ्रेंस या फिर ऑब्वर्जन, कन्वर्जन एंड कॉन्ट्रापोजिशन, ये आपको करना है। स्क्वायर ऑफ अपोजिशन से इस बार भी बहुत सारे क्वेश्चंस देखे गए। इसके अलावा आपको स्ट्रक्चर ऑफ आर्ग्यूमेंट पूरी तरीके से पता होना चाहिए। प्रमाण जितने भी हैं वो आपको अच्छे से आने चाहिए। प्रमाण वगैरह हमारे सारे आ जाते हैं इंडियन लॉजिक में। तो प्रमाण कितने टाइप के होते हैं, फ़ोन का जो कॉन्सेप्ट है, जो हम फ़ोन पढ़ते हैं वो क्या है, वो सारी चीज़ें इंडियन लॉजिक में आ जाती हैं आपकी। हेत्वाभासा का क्या मतलब है, हेत्वाभासा के टाइप क्या होते हैं, जिसमें हम पांच टाइप के फैलेसी पढ़ते हैं हेत्वाभासा में, तो ये आपको आपको अच्छे से आना चाहिए। ये भी मैं आपको इस बार अच्छे से पढ़ाने वाली हूँ। तो ये जो सारे टॉपिक्स हैं ना, ये हाईलाइटेड टॉपिक्स हैं आपके Logical Reasoning के। ये टॉपिक्स ऐसे हैं जो आपको हर पेपर में, हर शिफ्ट में मिलेंगे, तो इनको आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। इसकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए। एंड Logical Reasoning मुझे लगता है कि बहुत ही ईजी तरीके से मैंने आपको इस चैनल पर पढ़ाया है। एंड जो चीज़ें रह गई हैं उनको भी हम आगे वन बाय वन कवर करेंगे। आगे देखते हैं डेटा इंटरप्रिटेशन, जिससे बहुत से लोगों को डर भी लगता है। जो डीआई होता है ना, जैसे मैंने आपको अभी बताया कि डीआई को अच्छे से सॉल्व करने के लिए कुछ चीज़ों पर आपकी अच्छी पकड़ होनी चाहिए।
जैसे परसेंटेज, रेशो, प्रोपोर्शन, एवरेज कैसे निकालते हैं, ये बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपके स्ट्रॉन्ग हैं तो उसी चीज़ को आपको डीआई के क्वेश्चंस को सॉल्व करते टाइम अप्लाई करना होता है। अब डीआई में जो क्वेश्चंस के टाइप हैं, कौन-कौन से टाइप करने हैं आपको, एक तो टेबल रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, कोई टेबल दे दी जाती है या फिर बार ग्राफ दिया जा सकता है आपको इस तरीके से कि इतनी सन में इतना रहा, इतनी सन में इतना रहा, अब बताओ कितना इंक्रीज़ हुआ, या फिर इतनी 2012 से और 2018 तक कितना इंक्रीज़ हुआ, तो इस तरीके के क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। पाई चार्ट के फॉर्म में आपको डेटा दिया जा सकता है इस तरीके से, उससे उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं कि कितना परसेंट ये और कितना परसेंट ये। इसके अलावा जो इस बार जो आपके क्वेश्चंस पूछे गए वो मिसिंग नंबर से पूछे गए, तो डीआई में मिसिंग नंबर वाला आपको इस बार कर लेना है। हो सकता है कि जून में भी पूछा जाए। डीआई में मिसिंग नंबर वाला जो डीआई था वो इस बार आया था, तो ये हाईलाइटेड है, इसको आपको ज़रूर से प्रैक्टिस कर लेना है। आगे देखते हैं आईसीटी। आईसीटी यूनिट में आपको क्या क्या करना है, किस पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। सबसे पहली चीज़ है जनरल एब्रीविएशन एंड टर्मिनोलॉजी आपको पता होनी चाहिए, यानी इसका मतलब क्या है कि आईसीटी की फुल फॉर्म क्या होती है, या आईसीटी से रिलेटेड रैम की फुल फॉर्म, रोम की फुल फॉर्म, या जितनी भी इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है वो आपको आनी चाहिए, जितनी भी टर्मिनोलॉजी है। इसके लिए आप अगर गूगल पर सिंपली टाइप कर दोगे या फिर यूट्यूब पर भी सिंपली टाइप कर दोगे ना कि आईसीटी या कंप्यूटर एब्रीविएशन लिस्ट, उस तरीके से, तो आपको इसकी पूरी लिस्ट मिल जाएगी। अगर मैं देख लूँगी, मेरे पास हुई तो मैं आपको टेलीग्राम पर भी शेयर कर दूँगी। Digital initiative in higher education, ICT में ये जो है ये ऐसा टॉपिक है जो आपको आईसीटी में भी हेल्प करता है एंड हायर एजुकेशन में भी हेल्प करता है, यानी एक तीर से दो निशाने वाली बात हो जाती है यहाँ पर कि जो भी डिजिटल इनिशिएटिव हैं हायर एजुकेशन की फील्ड में वो आपके दोनों पार्ट में आते हैं, आईसीटी में भी और हायर एजुकेशन में भी। डिजिटल इनिशिएटिव क्या हो सकते हैं, जैसे कि प्रज्ञता, निष्ठा, दीक्षा, उत्साह, जितने भी नए नए जो आते हैं इन सब का आपको अच्छे से फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए, इनका इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, क्यों किया गया, क्या पर्पस था, वो आपको पता होना चाहिए। इसको वन बाय वन आपको करना पड़ेगा, जो इम्पोर्टेंट है उनको कर लीजिए, बस उससे भी काम हो जाएगा। उसके बाद आता है ईमेलिंग। ईमेल ईमेल के लिए मैंने आपकी एक क्लास ली थी, उसमें मैंने आपको बताया था कि to and from and CC, इसमें बहुत कन्फ्यूज़न रहता है कि टू किसको देख सकता है, सीसी किसको देख सकता है। इस तरह के क्वेश्चंस आपके पूछे गए थे मार्च में एंड जून में। तो ये कॉन्सेप्ट अगर आपको क्लियर करना है तो सिंपली यूट्यूब पर ये टाइप कर देना ईमेल बाय Education Achievers, आपको एक वीडियो मिल जाएगी, छोटी सी वीडियो है लेकिन आपको बहुत हेल्प मिलेगी उस वीडियो से। ईमेलिंग का कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि फिशिंग क्या होता है, स्पैमिंग क्या होता है। वायरस रिलेटेड क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं, वायरस की फुल फॉर्म, वाईफाई की फुल फॉर्म पूछी गई थी इस बार, वाईफाई तो फुल फॉर्म तो आपको करनी ही है। इसके अलावा जो इंटरनेट प्रोटोकॉल्स होती हैं आईसीटी से रिलेटेड, उनके बारे में उनकी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। और ये memory, RAM, ROM, primary memory, secondary memory के इतने कितने टाइप होते हैं, E P ROM, E E ROM, ये सब आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा इस बार जो क्वेश्चन आपके पूछे गए हर शिफ्ट में वो पूछे गए थे memory units and their conversion. जो हम पढ़ते हैं ना कि गीगाबाइट, मेगाबाइट, किलोबाइट, उनके बारे में आपको सबसे पहले तो सीक्वेंस पता होना चाहिए। उसके साथ साथ ये पता होना चाहिए कि के बी को एम बी को, के बी को एम बी में कैसे हम बदलते हैं, कन्वर्जन कैसे करते हैं। जो मेमोरी यूनिट्स है K B, M B, G B, P B, T B, E B, उसका हम आपस में कन्वर्जन कैसे करते हैं। तो मेमोरी यूनिट्स के स्टेप्स या फिर सीक्वेंस, उसके साथ साथ उसका कन्वर्जन, ये आपको पता होना चाहिए। क्योंकि आईसीटी में इस बार जो ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे गए ना, तो वो पूछे गए आपके न्यूमेरिकल बेस्ड। न्यूमेरिकल बेस्ड ज़्यादातर क्वेश्चंस थे। मैंने बोला ना कि एनालिटिकल थिंकिंग आपकी इस बार ज़्यादा देखी जा रही है, बजाय इसके कि आपकी मेमोरी थिंकिंग, मेमोरी पावर को जज किया जाए, आपकी एनालिटिकल थिंकिंग को जज किया जा रहा है। तो आपको ये जितने भी चीज़ें हैं ये आपको अच्छे से कर लेनी है, इनमें से एक भी चीज़ को नहीं छोड़ना है। इसके अलावा जो नई नई पॉलिसीज़ आती हैं, नए नए इनिशिएटिव होते हैं गवर्नमेंट की तरफ से, उनको भी आपको करंट अफेयर्स में देखते रहना है। ओके, करंट अफेयर्स के कुछ टॉपिक्स हम भी करेंगे इस वीडियो में, इस क्ला इस चैनल पर, ताकि आपके जो important topics हैं आईसीटी से रिलेटेड वो कवर हो सकें। तो मैं उसका भी एक पूरा सीरीज़ लेकर आऊँगी ताकि आपको हेल्प मिल सके। इसके बाद आता है पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट। इसमें जो आपके हाईलाइटेड टॉपिक हैं, देखो ये जो है ना ये बहुत वाइड है, ये जो टॉपिक है ये है ना आपका पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट, इससे ज़्यादातर जो क्वेश्चंस ये वाइड क्यों हैं, इसे क्यों डरते हैं लोग, क्योंकि पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट में सबसे ज़्यादा जो आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, वो बहुत बार करंट अफेयर्स से पूछे जाते हैं। तो इसीलिए इसको कहते हैं कि जो पीपल डेवलपमेंट एंड एनवायरनमेंट है वो हमारे मार्क्स कई बार डाउन करा देता है। तो इसके लिए आपको करंट अफेयर्स करनी पड़ेंगी। टाइप्स ऑफ पॉल्यूशन, जितने भी टाइप के पॉल्यूशन होते हैं, water pollution, noise pollution, soil pollution, और उसमें जो जो ऑर्गेनिज्म हैं या फिर जो भी मैटर हैं या जो भी केमिकल्स हैं उन सब का आपको पता होना चाहिए। रिन्यूएबल एनर्जी का क्या मतलब होता है, कौन कौन सी सोर्सेज हैं रिन्यूएबल एनर्जी की। S D G M D G, ये भी इस बार भी हाईलाइटेड टॉपिक रहा, हर बार रहता है। तो S D G M D G के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। हमने बहुत ही ईजी ट्रिक से इसको समझा था। एंड इस बार फाइव ईयर प्लान से भी क्वेश्चंस पूछे गए। एनवायरनमेंट प्रोटोकॉल से हर बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Montreal protocol, Kyoto protocol, Vienna protocol, Paris agreement, agenda twenty one, COP twenty eight भी इस बार आपको अच्छे से कर लेना है, कोप ट्वेंटी एट, ठीक है, इसको भी नहीं छोड़ना है। इसके अलावा जी ट्वेंटी से इस बार क्वेश्चंस पूछे गए, ग्रीन हाउस इफेक्ट से इस बार क्वेश्चंस पूछे गए, ओजोन लेयर डिप्लीशन में कौन कौन सी जो गैसेस होती हैं वो हार्मफुल होती हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको करनी ही हैं। ये मतलब जिस्ट है, ये तो आपको करना ही है, छोड़ना ही नहीं है। इसके अलावा जो करंट अफेयर्स है उस पर भी इस बार आपको फोकस करना होगा।
अगला है हमारा हायर एजुकेशन। हायर एजुकेशन में इस बार जो हाईलाइटेड टॉपिक रहे वो रहे कि जो एंशिएंट यूनिवर्सिटी हैं उनके स्टैब्लिशमेंट ईयर इस बार पूछे गए कि उनका स्टैब्लिशमेंट कब हुआ। हायरार्की में भी क्वेश्चन पूछा गया कि बी एच यू का स्टैब्लिशमेंट कब हुआ या फिर जामिया का स्टैब्लिशमेंट, पंजाब यूनिवर्सिटी का स्टैब्लिशमेंट, उस तरीके से हायरार्की में भी आपको क्वेश्चन दे सकते हैं, मैचिंग बेस्ड क्वेश्चन भी दे सकते हैं, डायरेक्ट भी आपसे पूछ सकते हैं कि इस यूनिवर्सिटी का स्टैब्लिशमेंट ईयर कौन सा था। तो ये इस बार हाईलाइटेड टॉपिक रहा। इसके अलावा जो एंशिएंट एजुकेशन सिस्टम है इससे हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि पुराने ज़माने में जो एजुकेशन सिस्टम था, जो पुरानी यूनिवर्सिटी थी नालंदा, तक्षशिला और बाकी की, तो वो भी आपको पता होना चाहिए, उन यूनिवर्सिटी के बारे में आपको पता होना चाहिए। एजुकेशन से रिलेटेड जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं उनकी आपको नॉलेज होनी चाहिए, स्पेशली हायर एजुकेशन में। इसके अलावा एजुकेशन कमीशन एंड कमेटी, ये तो ऐसा टॉपिक है इसको तो आप किसी भी कीमत पर छोड़ ही नहीं सकते, कुछ करो या मत करो लेकिन कमीशन एंड कमेटी तो करना ही होगा आपको। Pre independence and post independence जितनी भी कमीशंस आई थी, कमेटी आई थी, सबसे पहले तो उनका नाम, उनका दूसरा नाम, उनका स्टैब्लिशमेंट ईयर एंड उनके जो चेयरपर्सन थे वो कौन रहे और उनका जो टाइटल था वो क्या रहा, ये चीज़ें आपको करनी है एजुकेशन कमीशन एंड कमेटी में। इसकी भी मैं एक वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें मैं आपको बताऊँगी सारी कमीशन एंड कमेटी के बारे में, pre independence and post independence. इसके अलावा एन ई पी 2020 से इस बार इतने ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे गए, लेकिन I am sure कि जून वाले एग्जाम में आपके एन ई पी 2020 से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो एन ई पी 2020 से रिलेटेड हम बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने वाले हैं, तो ये भी आपका हाईलाइटेड टॉपिक है जून वाले एग्जाम के लिए, तो इसको भी आपको मिस नहीं करना है। अभी नहीं पूछे गए लेकिन आगे इससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। एंड एन ई पी 2020 तो ऐसा टॉपिक है कि अगर आप UGC NET के साथ साथ किसी और एग्ज़ाम को भी अगर टारगेट कर रहे हो, आपको एन वी एस देना है, के वी एस देना है या फिर स्टेट लेवल कोई एग्ज़ाम देना है, उसमें भी एन ई पी 2020 से तो क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, तो ये तो आपको करना ही है। जितने ज़्यादा हो सके इतने ज़्यादा क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लीजिए आप, एन ई पी 2020 के फ़ायदा ही है। तो ये थे कुछ important topics आपके UGC NET paper 1 से रिलेटेड। I hope कि ये आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे होंगे। आप लोगों को कोशिश करनी है, देखो 100% तो कोई भी नहीं कर पाता है, आप लोगों को कोशिश करनी है कि आप इतना कवर कर लो कि 70 टू 80% सिलेबस आप कवर कर लो पेपर 1 का। अगर 70 टू 80% भी आपका सिलेबस कवर हो सक हो जाता है, जो कि इन टॉपिक्स से 100% हो जाएगा, तो भी आपके बहुत चांसेस हैं कि आपके 35 टू 40 क्वेश्चंस आपके करेक्ट हो जाएं आउट ऑफ 50। तो ये आपको टारगेट बनाकर चलना है एंड खुद के साथ ईमानदार रहना है। खुद से प्रॉमिस कीजिए कि 2024 मुझे अपने नाम करना ही है, इस बार मुझे JRF लेकर ही आना है। अगर आपने खुद से प्रॉमिस कर लिया तो आपको फिर कोई नहीं रोक सकता। अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखिए, विश्वास रखिए एंड पॉजिटिविटी के साथ अपनी तैयारी करिए। निगेटिव मार्किंग हो या ना हो, सिलेबस चेंज हो या ना हो, पेपर टफ आए या ईजी आए, ईजी टू मॉडरेट आए, मॉडरेट टू डिफ़िकल्ट आए, कैसा भी आए, मुझे तो भाई बस अपनी तैयारी करनी है, अपनी तैयारी से मतलब है। एंड एग्ज़ाम के टाइम पर जो भी मैं पढ़कर गया हूँ या गई हूँ मुझे वहाँ पर अप्लाई करना है, अपना हंड्रेड परसेंट देना है। रिज़ल्ट क्या होगा ये नहीं सोचना है, क्या इसका होगा मेरा क्लियर नहीं होगा ये भी नहीं सोचना है। इन सब चीज़ों को साइड रख के पूरी तैयारी करनी है आपको और तैयारी के साथ एग्ज़ाम हॉल में जाकर वहाँ अपना हंड्रेड परसेंट देना है। अपने माइंड से ये निकाल दीजिए कि अगर नहीं हुआ तो ये हो जाएगा या हो गया तो मैं ये कर लूँगा, कुछ नहीं सोचना, सिर्फ अपना हंड्रेड परसेंट देना है। एग्ज़ाम में जो भी चीज़ आप पढ़ के जा रहे हो उसको अच्छे से अप्लाई कीजिए, अच्छे से अपनी थिंकिंग का यूज़ कीजिए। अगर आप ऐसा करते हो और अपने साथ ईमानदार रहकर तैयारी करते हो तो आपका एग्ज़ाम हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई होगा। मिलते हैं जल्द ही। Thank you so much and take care.